सर सुबह से ही सुस्त बना हुआ है डाउ फ्यूचर्स 100 पॉइंट नीचे है, नैस्डैक फ्यूचर्स 50 पॉइंट नीचे है। यूरोप में आपको आधे परसेंट की गिरावट दिख रही है। कच्चा तेल कंफर्ट में है, इनफैक्ट नाइमेक्स तो 80 डॉलर के नीचे है। रुपया भी ठीक ठाक है, सिर्फ 9 पैसे ही कमजोर है। तो कुछ ज्यादा खराब ग्लोबल क्यूज नहीं है, सुस्ती है ग्लोबल मार्केट्स में जो हम भी रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। क्या करना है सर?
पहले क्या सुनना चाहते हैं, अच्छा या खराब?
अच्छा।
अच्छा।
<laughs> ये कम है आजकल। अच्छा इसलिए।
अच्छा।
अच्छा बस।
अच्छा। आपने कहा अच्छा सुनना चाहता हूँ, मैंने कहा अच्छा, तो हो गया अच्छा।
हाँ, वही खराब में भी यही बोलेंगे या कुछ और भी बोलेंगे?
बस इतना ही अच्छा है। नहीं, खराब में तो बहुत कुछ बोलेंगे नहीं, लेकिन अच्छे में एक चीज है जो मैं बता सकता हूँ आपको, वो ये है दीप की बाजार ओवरसोल्ड होने के काफी नजदीक है।
अच्छा जी।
मैं ये तो नहीं कहूंगा कि ओवरसोल्ड हो गए हैं, लेकिन होने के बेहद नजदीक है।
हम्म अच्छा।
मंथली एक्सपायरी के हफ्ते में Nifty का पुट कॉल रेशियो 0.76 पर है।
हम्म
जनरली 0.65, 0.7 के आसपास ओवरसोल्ड हो जाता है।
यस।
बैंक निफ्टी का पुट कॉल रेशियो 0.6 के आसपास जाकर ओवरसोल्ड होता है, हालांकि थोड़ा ऊपर है, 0.88 है, लेकिन नो डाउट लॉन्ग साइड पर नहीं है।
हम्म
सो पहली चीज ये कि आज सीरियस लॉन्ग अनवाइंडिंग हुई है।
हम्म ओके।
तो आज तेजी करने वाले ट्रेडर्स ने पहली बार थोड़ा सा मतलब है ना बैक फुट पर आकर अपने आप को सरेंडर किया है, क्योंकि आज है ना सबकी उम्मीद ये खत्म हो गई अठारह तीन सौ के ऊपर हम बंद दे सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये साफ डेटा में दिख रहा है। माइंड तो अपनी अपनी आप खुद पढ़ो और जानो कौन लॉन्ग है कौन नहीं है, वो डिसाइड करें, लेकिन डेटा ये कह रहा है कि आज उम्मीद नहीं कि हम अठारह तीन सौ के ऊपर बंद होंगे, और इस वजह से तेजी करने वाले ट्रेडर्स ने अपनी पोजीशन आज हल्की की है।
जी। हम्म हम्म
कैसे? बचे हुए समय पर अभी हम हैं अठारह हजार एक सौ पचास के आसपास, राइट। जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है पहला, वो है अठारह हजार दो सौ का।
हम्म
अठारह हजार दो सौ के पुट पर चौसठ लाख शेयर हैं, उसके नीचे हम ट्रेड कर रहे हैं, और कॉल्स में एक करोड़ अठारह लाख शेयर हैं। एक करोड़ शेयर आज अठारह हजार दो सौ का कॉल राइट कोई करके बैठा है, सोचिए। एक करोड़ शेयर आज और टोटल मिलाकर एक करोड़ अठारह लाख। सो जब तक आप अठारह दो सौ के ऊपर ट्रेड करना नहीं शुरू करें तब तक तो आप अच्छे खासे कमजोर ही मानकर चलें, और अठारह दो सौ के ऊपर ट्रेड करना शुरू करेंगे तो ही आप कम कमजोर हैं। और ये काम आपका तीन बजे के पहले पहले होना जरूरी है, बाद में होता है तो उसकी कोई खास वैल्यू नहीं है।
हम्म
तीन बजे के पहले होना जरूरी है। अब चलो मान लिया आपने डाउ फ्यूचर जो सौ पॉइंट नीचे है उससे रिकवर होकर समझो डाउ फ्यूचर्स ठीक हो जाए या नहीं भी और आप कवर कर भी ले, पहली चीज तो बिना डाउ फ्यूचर्स की रिकवरी के आपसे कवर होगा भी नहीं, क्योंकि और कोई ट्रिगर्स आपके पास है ही नहीं, आपको अमेरिका के ट्रिगर्स पे ही ट्रेड करना है।
हम्म हम्म जी। हम्म
सो एक ही चीज है, अगर समझो हो जाते हैं आप तीन बजे के पहले अठारह दो सौ के पार निकल कर ट्रेड भी करते हैं, तब भी आज ये निश्चित है कि आपकी क्लोजिंग तो अठारह तीन सौ के नीचे ही होगी। सो क्लोजिंग बेसिस पे जो लोग अठारह तीन सौ के नीचे या अठारह दो सौ पचास के नीचे स्टॉप लॉस लेकर बैठे हैं, उनका स्टॉप लॉस आज ट्रिगर होना तय है।
हम्म ठीक है।
ये क्लियर दिख रहा है। क्यों? अठारह हजार तीन सौ के कॉल ऑप्शन में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है डेढ़ करोड़ शेयर का, पचहत्तर लाख शेयर आज ही जुड़ा है, तो दबाकर कॉल राइटिंग हुई है अठारह हजार तीन सौ पर, और इसलिए अब अठारह तीन सौ पार करना आपके लिए मुश्किल होगा।
हम्म
और छह दिनों के क्लोजिंग बेसिस पे अगर आप अठारह तीन सौ को होल्ड कर रहे हैं और उसके नीचे बंद होते हैं तो सावधानी का पहला संकेत आपके लिए आ जाता है और इस हिसाब से डिसिप्लिन के तौर पर आपको बचे हुए एक घंटे में जो भी उछाल मिले उसमें अपनी तेजी की पोजीशन कम करने के बारे में सोचना चाहिए। ये डेटा आपको साफ बता रहे हैं।
हम्म।
आखिरी उम्मीद आपकी जो है वो आज के लिए, फिर अब आज के लिए की तो निकली गई अठारह दो सौ के नीचे है, सो <clears throat> अठारह हजार की बनती है, जहां अगला अहम सपोर्ट है क्लोजिंग बेसिस पे अठारह हजार का।
अब तो नहीं है, हाँ। Got it.
अब आइए Bank Nifty, उतना खराब है नहीं। अब <coughs> मार्केट को डिसाइड ये करना है कि बैंक Nifty भी Nifty की तरह देख देख के बार बार से देखकर कमजोर होना शुरू कर देगा, या बैंक Nifty को कम कमजोर देख के Nifty थोड़ा नीचे से रिकवर हो सकता है। फिलहाल ऐसा संकेत मिल नहीं रहा कि बैंक Nifty अकेला अपने दम पर Nifty को खींच पाए, क्योंकि बाकी जो सपोर्ट चाहिए ना आपको मेटल से है, ना IT से है, ना रिलायंस से है, तो आप खींचे तो कैसे, राइट?
हम्म। हम्म।
ऊपर ले जाने के लिए कुछ तो चाहिए ना।
Yes.
खाली बैंक Nifty ना गिरे इससे ऊपर तो नहीं आएगा, इससे Nifty कम गिर सकता है लेकिन बढ़ नहीं सकता।
हम्म। Yes. Yes.
सो बढ़ने के लिए और कहीं से सपोर्ट चाहिए, टीसीएस, रिलायंस, एचडीएफसी मिल नहीं रहा, करेक्ट।
हम्म हम्म।
सो इसलिए मामला वहां भी ढीला है। अब जो डेटा इंपॉर्टेंट है बैंक Nifty में देखिए दीप, बैंक Nifty में थोड़ी सी लॉन्ग पोजीशन फंसती हुई दिख रही है, जहां Nifty में शॉर्ट्स काफी बने, बैंक Nifty में लॉन्ग ट्रैप होने की तैयारी में बयालीस हजार तीन सौ के नीचे जब आप बैंक Nifty पर ट्रेड कर रहे हैं तो बानवे लाख शेयर पुट राइटर्स रिस्क पर हैं।
हम्म।
बयालीस दो सौ पर अगर आप ट्रेड करना शुरू करेंगे तो करीबन करीबन एक करोड़ बीस लाख शेयर आपके लिए रिस्क पर हैं। ब्रॉडली इकतालीस नौ सौ, बयालीस एक सौ, ये दो सौ पॉइंट की रेंज बैंक Nifty पर सपोर्ट का काम करेंगे। आज तो बैंक Nifty पे क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं होगा, लेकिन वो शायद कल हो जाए तो हो जाए, you never know. सो आज के लिए तो आप बचे हुए हैं कि इतनी नीचे आपको क्लोजिंग नहीं मिलेगी। ऊपर की तरफ बयालीस हजार तीन सौ से बयालीस हजार पांच सौ की रेंज में भरपूर सप्लाई है, वहां पर भी दबाकर कॉल राइटिंग होकर रखी है। सो ऊपर जाकर बंद होना भी मुश्किल है। सो I think जो अभी तक डेटा दिख रहे हैं वो ये बता रहे हैं कहीं न कहीं बयालीस हजार दो सौ, बयालीस हजार दो सौ पचास के आसपास जहां अभी आप हैं, शायद बैंक Nifty यहीं क्लोजिंग देना चाहता है। सो ज्यादा रिकवरी रिकवरी में तो कोई खास ऐसा दम अभी तक दिख नहीं रहा, Nifty में तो बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं दिख रहा।
तो कुछ होने नहीं वाला है एक घंटे और में।
अगर आपको लॉन्ग साइड के लिए रिकवरी के लिए ट्रेड करना ही है अगर किसी को, तो वो बैंक Nifty में ही करना चाहिए, न कि Nifty में। और शॉर्ट साइड पे आपका ट्रेड बनेगा तो वो Nifty में बनेगा, न कि बैंक Nifty में। बेहतर ही है।
ठीक है।